हिंदी दर्शन में आपका स्वागत है। हम डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी का हिंदी साहित्य का सरल इतिहास का अध्ययन कर रहे हैं। इससे पूर्व हम कक्षा ग्यारह बारह में चलने वाली पुस्तक हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास का अध्ययन कर चुके हैं, जो आपके बेस को मजबूत करने में काफ़ी सहायक पुस्तक है। आज की कक्षा में हम भक्तिकालीन साहित्य की जो प्रेमाश्रय शाखा है या सूफी काव्य धारा है, निर्गुण काव्य की दो उपशाखाओं में इसे बांटा गया है। इससे संबंधित जो सूफी मत है उसका अध्ययन हम इसी पुस्तक में पूर्व में कर चुके हैं। इसे प्रेमाश्रयी शाखा नाम देने वाले थे आचार्य रामचंद्र शुक्ल। ये प्रश्न कई बार पूछा जाता है। और इसे सूफी काव्य धारा नाम देने वाले थे रामकुमार वर्मा। सूफी काव्य धारा में काव्यों का नामकरण प्राय नायिकाओं के नाम पर हमें मिलता है, जैसे पद्मावत, चंदायन, मधुमालती, मृगावती, और इसमें प्रेम तत्व की प्रधानता हमें देखने को मिलती है। किसकी बात कर रहे हैं? सूफी काव्य धारा की। इस काव्य धारा में संत काव्य की भांति खंडन मंडन की प्रवृत्ति नहीं पाई जाती है। खंडन मंडन की प्रवृत्ति का यहाँ अभाव देखने को मिलता है, लेकिन भारतीय लोक संस्कृति और लोक जीवन का स्वाभाविक चित्रण हमें यहाँ देखने को मिलता है। काव्य की भाषा अवधि और मसनवी शैली का अधिक प्रयोग यहाँ किया गया है। तो आइए देखते हैं। ऐतिहासिक या कल्पित व्यक्तियों के साथ किसी राजकुमारी, श्रेष्ठ पुत्री, गणिका या अप्सरा की प्रेम कथा की परंपरा प्राचीन है। कालिदास ने मेघदूत में उदय कथा कोविद यानी उदय की कहानी कहने में पटु जनों का उल्लेख किया है। सोलहवीं शताब्दी के बनारसी दास ने अर्धकथानक में लिखा है कि वे मधुमालती और मृगावती पढ़ते थे। ये सूफी नहीं, शुद्ध लौकिक प्रेम काव्य थे। एक ही कहानी को आधार बनाकर मध्यकाल में अनेक रचनाकारों ने काव्य लिखे हैं। अनेक सूफी कवियों ने यह लिख दिया है। आदि अंत जैसे कथा रही या पुनि हम खोली अर्थ सब कहा। इससे यही स्पष्ट होता है कि ये कथाएँ पहले से प्रचलित थी। अनुमानतः जैन मतावलंबी रचनाकारों ने आदिकाल में भविष्यत कहा जैसी रचनाएँ की हैं, वे भी लोक प्रचलित कथाओं पर आधारित हैं। जैसे सूफी कवियों ने उन्हें सूफी ढांचे में बांधा, वैसे ही जैनी मतावलंबी कवियों ने उन्हें जैन धर्म के ढांचे में प्रस्तुत किया। ऐसा ही राम काव्य और कृष्ण काव्य के साथ भी हुआ। लौकिक प्रेम कथाओं की परंपरा भी सूफी काव्य के समानांतर चलती रही है। ईश्वरदास की सत्यवती कथा को इसी परंपरा में माना जाना चाहिए। कुशल लाभ का ढोला मारूरा दोहा सोलहवीं शताब्दी, जिसमें ढोला और मारवाड़ी यहाँ आप ढोला और मारवाड़ी नहीं, ये प्रिंटिंग मिस्टेक है थोड़ा सा, मारवणी, क्योंकि इसकी नायिका से संबंधित प्रश्न भी बार बार पूछा जाता है और परीक्षार्थी यहाँ कंफ्यूज हो जाता है, क्योंकि ढोला जयपुर के कच्छावा वंश के राजा नल का पुत्र राजकुमार था, जो नायक था प्रमुख, और जो नायिका थी वह पुंगल बीकानेर का राजा पिंगल की पुत्री राजकुमारी मारवणी थी। और मारवणी तो प्रमुख नायिका थी और जो सहनायिका थी वह थी मालवणी। इसलिए इन दोनों नायकों में नायक, नायिका, प्रमुख नायिका और सहनायिका में कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए आप ध्यान रखेंगे। ढोला मारूरा दोहा जो सोलहवीं शताब्दी में रचित है, कवि कल्लोल या कुशल लाभ की हम बात करते हैं। इससे पूर्व में हम इस पर कई बार चर्चा कर चुके हैं, एक वीडियो भी अलग से हम ढोला मारूरा दोहा पर बना चुके हैं, जिसमें शुक्ल ने इसके विषय में क्या माना है, कुशल लाभ और कल्लोल के विषय में हम किसे प्रमुखता देते हुए इसका लेखक स्वीकार करेंगे, इससे संबंधित एक वीडियो है जो आप देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाकर। आगे देखिए, ढोला और मारवाड़ी की प्रेम कथा चित्रित है। प्रसिद्ध प्रेम आख्यानक यह ग्रंथ माना गया है। कुशल लाभ की ही दूसरी रचना माधवानल कामकंदला भी है। कुशल लाभ की एक और रचना है माधवानल कामकंदला। माधवानल कामकंदला की प्रेम कथा पंद्रह सौ सैंतालीस ईस्वी में आलम ने भी इस पे काव्य लिखा है। सारंगा सदावृक्ष की भी प्रेम कथा पर अनेक रचनाएं मिलती हैं। ये कुशल लाभ, ढोला मारूरा दोहा, कवि कल्लोल, माधवानल कामकंदला, आलम और इससे संबंधित जो कंफ्यूज करने वाले तथ्य हैं, इससे संबंधित एक वीडियो हम उलझन सुलझन नामक जो प्लेलिस्ट है उसमें डाल चुके हैं, आप वहां से देख लीजिएगा। यह कथा गद्य में भी मिलती है। इसी प्रकार किसी अज्ञात कवि ने दिल्ली के सुल्तान फिरोज शाह के पुत्र कुतुबुद्दीन और साहिबा की प्रेम कथा पर कुतुब सुत्तक की रचना की है। कहने का आशय यह है कि सूफी काव्य के साथ साथ शुद्ध लौकिक प्रेम आख्यानों की परंपरा भी चलती रही है। सूफी कवियों ने इसी आख्यान परंपरा का उपयोग किया और उस सूफी सिद्धांतों के ढांचे में इस सफाई से गढ़ा कि कथा प्रतीकात्मक हो गई और प्रतीकात्मकता में दोहरापन होता है। वह प्रस्तुत और अप्रस्तुत दोनों अर्थ देती है। सूफी परंपरा के पहले कवि मुल्ला दाऊद है। अब देखिए यहाँ से भी प्रश्न बनता है, इस पे भी हम चर्चा कर चुके हैं। सूफी परंपरा के पहले कवि मुल्ला दाऊद माने जाएंगे अगर हम सर्वमान्य मत को मानेंगे। सर्वमान्य मत किसका माना गया है? मुल्ला दाऊद को, जिसकी रचना है चंदायन।
लेकिन अगर हम कहते हैं कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी किसको मानते हैं प्रथम कवि तो हम कहेंगे कुतुबन को मानते हैं और इसकी रचना है मृगावती। अगर हम पूछेंगे, प्रश्न हमसे पूछा जाता है कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी किसको मानते हैं तो प्रथम कवि मानते हैं ईश्वरदास को और इनकी रचना है सत्यवती कथा। अगर पूछा जाता है डॉक्टर नगेंद्र प्रथम कवि मानते हैं तो वो असाइयत को और रचना है हंसावली और सर्वमान्य मत किसे माना गया है चंदायन को। चंदायन जो रचना है मुल्ला दाऊद की उनको और उसे राम कुमार वर्मा स्वीकार करते हैं। राम कुमार वर्मा के अनुसार चंदायन है। आगे देखिए, बरिस सात सौ हुई इक्यासी तिन्ही जहाँ कभी सरसेव भासी। मुल्ला दाऊद रायबरेली जिले के डलमऊ के रहने वाले थे। वहीं उन्होंने चंदायन की रचना की। यह काव्य बहुत ही लोकप्रिय एवं सम्मानित था। दिल्ली में मखदूम शेख तकीउद्दीन रब्बानी जनसमाज के बीच उनका पाठ किया करते थे। चंदायन पूर्व भारत में प्रचलित लोरिक, उसकी पत्नी मैना और उसकी विवाहिता प्रेमिका चंदा की प्रेम कथा पर आधारित है। अब इससे संबंधित पात्रों के नाम से आप पूछे, आपसे पूछे जा सकते हैं चंदायन के, जिसमें लोरिक, पत्नी मैना और विवाहिता जो प्रेमिका है चंदा, उसकी प्रेम कथा पर आधारित यह काव्य लिखा गया है। बीच बीच में चंदा को इस काव्य में भी पद्मावत की भांति अलौकिक सत्ता का प्रतीक बनाया गया है। तो इसमें जो चंदा है उसको अलौकिक सत्ता का प्रतीक बनाया गया है और यह विवाहिता प्रेमिका इस ग्रंथ में रहती है। चंदायन की भाषा परिष्कृत अवधि है, जिसे लगता है कि चौदहवीं सदी तक अवधि भाषा अवधि काव्य भाषा के रूप में परिष्कृत और प्रतिष्ठित हो चली थी। अब आगे देखिए, कुतुबन के विषय में जानते हैं। कुतुबन का समय रहा है, इनका जन्म पंद्रह सौ सड़सठ ईस्वी में माना गया है। इनकी प्रमुख रचना है मृगावती, जिसे अभी अभी हमने बात की, किसने माना है कुतुबन को प्रथम कवि, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल कुतुबन को प्रथम कवि मानते हैं और इनकी रचना है मृगावती। और जो चंदायन रचना है मुल्ला दाऊद की तेरह सौ उनासी ईस्वी में लिखी गई है, अवधि भाषा में लिखी गई है और सर्वमान्य मत माने तो और रामकुमार वर्मा के अनुसार माने तो यह प्रथम रचना मानी गई है। कुतुबन की मृगावत की रचना 909 हिजरी अर्थात 1503 ईस्वी में, आपसे हिजरी में भी इसका संवत पूछा जा सकता है, में की थी। ये सुहरावर्दी पंथ के ज्ञात होते हैं। पंडित रामचंद्र शुक्ल के अनुसार ये जौनपुर के बादशाह हुसैन शाह के आश्रित थे। मृगावत में नायक मृगी रूपी नायिका पर मोहित हो जाता है। 1503 ईस्वी में यह रचना लिखी गई थी। अवधि भाषा में लिखी गई थी। आचार्य शुक्ल ने इसे प्रथम सूफी काव्य माना है और कुतुबन के गुरु का नाम क्या था? शेख बुरहान। आगे देखिए, और उसकी खोज में निकल पड़ता है। अंत में शिकार खेलते समय सिंह के द्वारा ये मारे जाते हैं। यह रचना अनेक कथानक रूढ़ियों से युक्त है। इसकी भाषा प्रवाहमयी है। अब हम देखते हैं मल-, मलिक मोहम्मद जायसी के विषय में। का जन्म चौदह सौ बानवे ईस्वी में होता है। हिंदी में सूफी काव्य परंपरा के श्रेष्ठ कवि मलिक मोहम्मद जायसी हैं। ये अमेठी के निकट जायस में रहने वाले थे, इसलिए इन्हें जायसी कहा गया है। पंडित रामचंद्र शुक्ल के ने लिखा है कि जायसी अपने समय के सिद्ध फकीरों में गिने जाते हैं। अमेठी के राजघराने में इनका बहुत मान था। इनकी तीन रचनाएं उपलब्ध हैं, अखरावट, आखिरी कलाम और पद्मावत। ये इनकी तीन प्रमुख रचनाएं हैं। कहते हैं कि एक नव नव उपलब्ध काव्य कन्हावत भी इनकी रचना है, किंतु कन्हावत का जो पाठ है वह प्रामाणिक नहीं मिलता है। अखरावट में क्या है, इनके विषय से संबंधित ये प्रश्न कई बार पूछे जाते हैं। अखरावट में देवनागरी वर्णमाला में एक एक अक्षर को लेकर सैद्धांतिक बातें कही गई हैं। आखिरी कलाम में कयामत का वर्णन है। कवि के यश का आधार है पद्मावत। अगर आपसे यहाँ पूछ लिया जाता है कि कवि के यश का आधार कौन सी रचना मानी गई है, तो आप क्या कहेंगे? पद्मावत। और कयामत का वर्णन किसमें है? तो आखिरी कलाम में। और देवनागरी वर्णमाला के एक एक अक्षर का सैद्धांतिक वर्णन किसमें है? तो अखरावट में। पद्मावत की रचना इन्होंने कब की? 1540 ईस्वी में। हिजरी संवत अगर देखें तो 927 हिजरी के आसपास इसकी रचना हुई थी। सत्तावन खंडों में यह महाकाव्य लिखा गया है। कौन सा? पद्मावत महाकाव्य। और हिंदी साहित्य का प्रथम बड़ा महाकाव्य यह माना जाता है। सूफी काव्य परंपरा का प्रौढ़तम काव्य भी यह माना जाता है। इसमें चित्तौड़ के राजा रत्नसेन और सिंहलदीप की राजकुमारी पद्मावती के प्रेम विवाह और विवाहेतर जीवन का मार्मिक चित्रण किया गया है। इसकी जो कथा है वह दो भागों में विभक्त है। इसका पूर्वार्ध भाग रत्नसेन और पद्मावती के विवाह तक की कथा का वर्णन करता है और उत्तरार्ध भाग विवाहेतर जीवन की कथा का वर्णन करता है। आलोचक कहते हैं कि पूर्वार्ध भाग को कल्पना प्रस्तुत बनाया गया है और उत्तरार्ध भाग को ऐतिहासिक ये मानते हैं। आगे देखिए, इसकी रचना कवि ने 1520 ईस्वी के आसपास की थी। यहाँ अगर आपसे पूछा जाता है तो यह जो सन है इसमें थोड़ा सा लगभग दिया गया है। 1520 की जगह आप कर लेंगे 1540 ईस्वी। पद्मावत की रचना 1540 ईस्वी में की गई है। हिजरी संवत अगर हम देखें तो नौ सौ सैंतालीस यहाँ लगभग बैठता है, नौ सौ सैंतालीस हिजरी संवत। तो सन को आप ठीक कर लीजिएगा, कंफ्यूज नहीं होंगे। कुछ लोग 27 को पढ़कर सैंतालीस पढ़कर इसका रचनाकाल पंद्रह सौ सैंतालीस मानने के पक्ष में भी है। तो ये थोड़ा सा द्वंद्व का विषय है, आप 1540 याद रखिएगा कि पद्मावत का जो समय है वह कब का माना जाएगा, तो 1540। पद्मावत प्रेम की पीर की व्यंजना करने वाला विशद प्रबंध काव्य है। पद्मावत प्रेम की व्यंजना करने वाला विशद प्रबंध काव्य है। यह दोहा चौपाइयों में निबंध मसनवी शैली में लिखा गया है, जिसमें कवि ने अल्लाह, हजरत मोहम्मद, उनके चार मित्रों साहिबक, शेर शाह सूरी और समसामयिक गुरुओं व पीरों की वंदना की है। पद्मावत की काव्य भूमिका विशद एवं उदात्त है। कवि ने प्रारंभ में ही प्रकट कर दिया है कि जीवन और जगत को देखने वाली उसकी दृष्टि व्यापक और परस्पर विरोधों को आंकने वाली है। कवि अल्लाह को इस विविधता में इस सृष्टि का कर्ता कहता है। विविध प्राणियों, वस्तुओं, स्थितियों का परिगणन करता है, फिर उसमें परस्पर विरोध देखता है। किन्हीं सी नागमुखसी विश्वशा, किन्हीं सी मंत्र हरसचेही दशा, किन्हीं सी अमीय जियन जेस पाए, किन्हीं सी विष चोमी चुते ही खाए, किन्हीं सी एक मीठी रस भरी, किन्हीं सी करई बेली बहु भरी। उपयुक्त पंक्तियों में जायसी वस्तुओं का परस्पर विरोध देख दिखा रहे हैं। उनकी दृष्टि सामाजिक विषमता की ओर जा रही है। किन्हीं सी कोई भिखारी कही धनी, किन्हीं सी संपत्ति बिनु, यानी एक तरफ वो भिखारी का भी वर्णन कर रहे हैं तो दूसरी तरफ धनी व्यक्ति का। काहू भोग भुगती सुख सारा, कहा कुहू भूख भवन दुखहारा। एक तरफ वो बिल्कुल भूखे व्यक्ति का भी वर्णन कर रहे हैं तो दूसरी तरफ वो सुख सागर और उसका भी वर्णन कर रहे हैं। जायसी इन सबको अल्लाह का ही किया हुआ मानते हैं। जायसी क्या कहते हैं कि ये जो सामाजिक विषमता है यह अल्लाह के द्वारा ही रची बसी गई है। पद्मावत की कथा चित्तौड़ के शासक रत्नसेन और सिंहलदेव की राजकन्या पद्मिनी की प्रेम कहानी पर आधारित है। इसमें कवि ने कौशलपूर्वक कल्पना एवं ऐतिहासिकता का मिश्रण कर दिया है। इसमें अलाउद्दीन खिलजी द्वारा चित्तौड़ पर आक्रमण और विजय ऐतिहासिक घटना है। रत्नसेन अपनी विवाहिता पत्नी नागमती को छोड़कर पद्मिनी की खोज में योगी बनकर निकल पड़ता है। पद्मिनी का विवाह, पद्मिनी से उसका विवाह होता है। राघव चेतन नामक पंडित पद्मिनी के रूप की प्रशंसा अलाउद्दीन से करता है। अलाउद्दीन छल से रत्नसेन को पकड़कर दिल्ली ले जाता है। गोरा बादल वीरतापूर्वक रत्नसेन को छुड़ा लेते हैं। बाद में रत्नसेन एक अन्य राजा देवपाल से लड़ाई में मारा जाता है। पद्मिनी और नागमती राजा के शव को लेकर सती हो जाती हैं। अलाउद्दीन जब चित्तौड़ पहुंचता है तो उसे उसकी राख मिलती है। जायसी ने इस प्रेम कथा को आधिकारिक एवं आनुषांगिक कथाओं के ताने बाने में बहुत जतन से बांधा है। पद्मावत आद्यंत मानुष प्रेम और मानवीय प्रेम की महिमा व्यंजित करता है।
हीरामन सुख शुरू में ही कहता है, मानुस प्रेम भय भैकुठी नाही ते कहा छार भई झूठी। रचना के अंत में वह छार भरी मुट्ठी फिर आती है। अलाउद्दीन पद्मिनी के सती होने के बाद चित्तौड़ पहुँचता है तो उसे केवल राख मिलती है। छार उठाई लीनी एक मुट्ठी, दीन उड़ाए परिधमी झूठी। कवि ने कौशल से यह मार्मिक व्यंजना की है। अर्थात जिस छार की वो बात करते हैं, वो जिस राग की वो बात करते हैं, वो प्रारंभ में और अंत में दोनों जगह किस तरह से मार्मिक व्यंजना करती हुई आती। कवि का जो कौशल है वो यहाँ हमें देखने को मिलता है। पद्मिनी रत्नसेन के लिए पारस रूप है, वहीं अलाउद्दीन जैसों के लिए मुट्ठी भर धूल है। मध्यकालीन रोमांचक आख्यानों का आख्यानों का कथानक प्राय बिखर जाता है, किंतु पद्मावत का कथानक सुगठित रहता है। पद्मावत में नगर वर्णन, ऋतु वर्णन, बारहमासा, नक्सिक वर्णन केवल रूढ़ी पालन के रूप में नहीं मिलता। उसमें कवि की कल्पना सहृदयता के सहारे मार्मिक एवं करुण दृश्य विधान खड़ा करती है। पद्मावत में प्रकृति का प्रतीकात्मक उपयोग किया गया है, किंतु वह अपना स्वतंत्र व्यक्तित्व भी रखती है। जायसी के नक्सिक वर्णन की विशेषता यह है कि वह मांसल होते हुए भी मनुष्य की पार्श्विक वृत्तियों को उत्तेजित नहीं करता, बल्कि एक रहस्य और करुणा के लोक में हमें ले जाता है। पद्मावत की नागमती की विरह वर्णन का प्रसंग अत्यंत मार्मिक है। उसकी मार्मिकता का आधार है मध्यकालीन भारतीय नारी की व्यवस्था। एक और नारी का व्यवस और पूर्ण आत्मसमर्पण, दूसरी ओर पुरुष द्वारा उसकी उपेक्षा। मार्मिकता का दूसरा कारण नागमती को लोक सामान्य भावभूमि पर स्थित करके उसकी विरह का चित्रण करना है। वह रानी है, किंतु उसे जिस रूप में प्रस्तुत किया गया है वह मध्यकालीन सामान्य वर्ग की नारी का रूप है, राजभवन में रहने वाली नारी का नहीं। पूर्व नक्षत्र सिय ऊपर आवा, सो बिनु नाह मंदिर को छावा, बरिहे मेघ झखोरी झखोरी, मोर दुई नैन चुई जैसी ओरी। प्रतीकात्मकता की बात पहले आ चुकी है। पद्मावत का रचनाकार लौकिक कथा का वर्णन कहीं कहीं पर इस प्रकार से भी करता है कि अलौकिकता पर परोक्ष सत्ता का अर्थ सांकेतिक हो जाता है, जैसे मान सरोदक खंड का यह है वर्णन कैसे। सरवर तीर पदमनी आई, खोपा छोरी केस मुस्काई, शशिमुख अंग मलय गिरिबासा, नागिन झाँप लीन जनु पासा, ऊनई घटा परी जग छाहा, शशि के शरण लीहे जनु रहा। प्रथम दो पंक्तियों के में रूप वर्णन है कि पद्मती पद्मावती का जो रूप वर्णन है उसको दिखाया गया है कि जब वो सरवर के किनारे आती है तो उसका जो मुख है वह किस प्रकार लगता है। किंतु तीसरी पंक्ति पद्मावती के लोकोत्तर सौंदर्य का आभास देती है, अर्थात लोक से भी ऊपर एक उसका यह है, उसका सामान्य जो सौंदर्य है उसका मुख किस प्रकार दिख रहा है और किस प्रकार से उसकी सुंदरता है, वह सामान्य नायिका का वर्णन किया गया है और यह उसके लोकोत्तर सुंदरता को प्रदर्शित कर रहा है। ओनी घटा परी जग छाहा, शशि के शरण लीन जनु रहा। इस प्रकार बरौनियों का यह वर्णन भी है कि उस बानन है अस्को जो ने मारा बेदी रहा सगरो संसार। ऐसे वर्णनों से पद्मावत भरा पड़ा है। पद्मिनी परम सत्ता का प्रतीक है। जो पूरा पद्मावत है, यहाँ से प्रश्न भी पूछा जाता है। यह एक प्रतीकात्मक महाकाव्य है। प्रतीकों का संकेत रचना के अंत में स्वयं कवि जायसी देते हैं। पात्र का नाम प्रतीक के अनुसार है, जैसे यहाँ जो चित्तौड़ है वह रत्नसेन के मन का यानी शरीर का प्रतीक है, सिंघलदेव हृदय का प्रतीक है। राजा रत्नसेन यहाँ जो नायक है वह आत्मा का शुक्ल के अनुसार जो रत्नसेन और पद्मावती है वह आत्मा परमात्मा का प्रतीक है। और वैसे सामान्यतः देखा जाए तो रत्नसेन मन यानी योगी साधक का और रानी पद्मावती सात्विक बुद्धि का प्रतीक है। नागमती यानी जो सहनायिका है इसकी वह सांसारिक बुद्धि का प्रतीक है। हीरामन तोता गुरु का प्रतीक है। राघव चेतन शैतान का और अलाउद्दीन खिलजी यहाँ माया का प्रतीक है। इस प्रकार की जो प्रतीक योजना है वह हमें पद्मावत में देखने को मिलती है और इसके जो प्रतीक हैं उनको कई बार संगत असंगत में और प्रश्नों में पूछ लिया जाता है कि कौन किसका प्रतीक इस महाकाव्य में आया है। रत्नसेन साधक का तथा राघव चेतन शैतान का कथा लौकिक धरातल पर चलने के साथ साथ लोकोत्तर अर्थ की भूमि भी पर भी ले चलती है। अर्थात इसमें जो लौकिक धरातल के साथ लोकोत्तर अर्थ की भूमि पर भी हमें ले चलती है, इसलिए पद्मावत को प्रतीकात्मक काव्य कहा जा सकता है। किंतु यह प्रतीकात्मकता सर्वत्र नहीं है और इसमें लौकिक कथा रस में व्याघात नहीं पड़ता है। पद्मावत में हठयोग, कुंडलिनी योग, रसायन साधना का पर्याप्त प्रभाव है। वैष्णव निरीहता और अहिंसा का भी संदेश दिया गया है। हिंदू पौराणिक पात्रों का उल्लेख कहीं कहीं संस्कारी मानसिकता के अनुकूल नहीं है। इस्लाम के इस संप्रदाय की सूफी साधना तो उनकी रचना की प्रेरणा ही है। इस प्रकार पद्मावत मध्य देश की अनेक धार्मिक साधनाओं का रूप प्रस्तुत करता है। आगे देखिए, पद्मावत विशुद्ध अवधि में रचित महाकाव्य है, काव्य है। इसमें रामचरितमानस की भाषा इसमें रामचरितमानस की भांति अनेक क्षेत्र की भाषाओं का मेल नहीं है, इसलिए विशुद्ध अवधि का जो सहज और चलता रूप पद्मावत में मिलता है, मानस में नहीं मिलता। अर्थात इसमें विशुद्ध अवधि का प्रयोग हमें मिलता है और जो क्षेत्रीय भाषाएं हैं उसका यहाँ प्रयोग नहीं मिलता है। इसमें तत्सम शब्दों का इस्तेमाल भी बहुत कम या नहीं के बराबर हुआ है। जायसी का प्रिय अलंकार है, यह प्रश्न कई बार परीक्षाओं में पूछा गया है। हेतु उत्प्रेक्षा, जायसी का जो प्रिय अलंकार है वह कौन सा है? हेतु उत्प्रेक्षा। और यह भी पूछ लिया जाता है कि इस दोहे में कौन सा अलंकार है, तो यहाँ हेतु उत्प्रेक्षा अलंकार है। प्यूसो कहु संदेशड़ा हे भोरा हे काग, सो धनी बिरहे जरी मुई तेहिए धुआं हम लाग।
हेतुत्प्रेक्षा अलंकार कहाँ होता है? जब किसी पद में अहेतु की हेतु के रूप में संभावना प्रकट की जाती है, या फिर हम क्या कह सकते हैं कि जो वास्तविक कारण नहीं है पर उसी में कारण खोजने की कल्पना की जाती है, वहाँ कौन सा अलंकार होता है? हेतुत्प्रेक्षा अलंकार होता है, जो जायसी को सर्वाधिक पसंद था यह अलंकार हेतु प्रेक्षा। आगे देखिए, जायसी के अतिशयोक्तिपूर्ण वर्णनों की विशेषता यह है कि वे वस्तु की अतिरंजना नहीं करते हैं, अतिशयोक्तियों का भाव सत्य का रूप खींचते हैं, इसलिए उनकी अतिशयोक्तियाँ भी मार्मिक होती हैं। अब हम पढ़ते हैं मंझन के विषय में। सोलहवीं शताब्दी के ये सूफी कवि हैं। मंझन ने 1545 ईस्वी में मधुमालती की रचना की है। मधुमालती की रचना कब की है? 1545 ईस्वी। मंझन की मधुमालती 1545 ईस्वी में, और इसकी भाषा कौन सी है? अवधी भाषा में यह लिखित रचना है। इन सब की भाषाओं को आप अच्छे से देख लेंगे। ये जायसी की प्रवृत्ति थी। मधुमालती में नायक को अप्सराएं उड़ाकर मधुमालती की चित्रसारी में पहुंचा देती हैं और वही नायक नायिका को देखता है। इसमें मनोहर और मधुमालती की प्रेम कथा के समानांतर प्रेमा और ताराचंद की भी प्रेम कथा चलती है। यानी जो समानांतर प्रेम कथा चलती है वह किसकी चलती है? प्रेमा और ताराचंद की मनोहर और मधुमालती के साथ। इसमें प्रेम का बहुत उच्च आदर्श सामने रखा गया है। सूफी काव्यों में नायक की प्रायः दो पत्नियां होती हैं, किंतु इसमें मनोहर अपने द्वारा उपकृत प्रेमा से बहन का संबंध स्थापित करता है। इसमें जन्म जन्मांतर के बीच प्रेम की अखंडता प्रकट की गई है। इस दृष्टि से इसमें भारतीय पुनर्जन्मवाद की बात कही गई है। अब यहाँ यह एक अच्छा प्रश्न बनता है मंझन की मधुमालती से कि भारतीय पुनर्जन्मवाद की बात कौन सा सूफी काव्य करता है, तो हम कहेंगे मधुमालती। इस्लाम पुनर्जन्म नहीं मानता है। देखिए, इस्लाम पुनर्जन्म को नहीं मानता है, लेकिन यह जो काव्य है वह पुनर्जन्म की बात करता है। लोक के वर्णन द्वारा अलौकिक सत्ता का संकेत सभी सूफी काव्यों में काव्य के समान इसमें भी पाया गया है। इसके अतिरिक्त सूफी काव्य परंपरा के अन्य उल्लेखनीय कवि और काव्य इस प्रकार हैं। उस्मान ने 1613 ईस्वी में चित्रावली की रचना की, जो अवधी भाषा में है। चित्रावली किस भाषा में है? चित्रावली की रचना इन्होंने उस्मान ने अवधी भाषा में की। इसका नायक सुजान है।
सुजान नायक का नाम है और यह जहांगीर के समय में रचित रचना है। चित्रावली कई बार पूछा जाता है किसके समय में यह लिखी गई है। शेख नबी ने सोलह सौ उन्नीस ईस्वी में ज्ञानदीप नामक काव्य लिखा है। सोलह सौ उन्नीस ईस्वी में शेख नबी ने ज्ञानदीप लिखा है। शुक्ल के अनुसार प्रेम गाथा परंपरा के अंतिम कवि माने जाते हैं। शेख नबी, शुक्ल जी क्या कहते हैं कि शेख नबी प्रेम गाथा परंपरा के अंतिम कवि माने जाते हैं। कासिम शाह ने सत्रह सौ इकतीस ईस्वी में हंस जवाहिर, कासिम शाह ने हंस जवाहिर रचना लिखी है सत्रह सौ इकतीस ईस्वी में। तो यहाँ देखेंगे आप नूर मोहम्मद की इंद्रावती और अनुराग बांसुरी के विषय में, इंद्रावती सत्रह सौ चौवालीस में और सत्रह सौ चौंसठ में अनुराग बांसुरी। शुक्ल ने इंद्रावती को सूफी पद्धति का अंतिम ग्रंथ माना है। अनुराग बांसुरी शरीर जीवात्मा मनोवृत्ति को लेकर रूपक बांधा गया काव्य है और जो नूर मोहम्मद है ये पहले ऐसे सूफी कवि हैं जिन्होंने दोहा छंद का प्रयोग ना करके बरवे छंद का प्रयोग किया है। अब हम देखेंगे निर्गुण काव्य की सामान्य विशेषताएँ। निर्गुण काव्य की दोनों शाखाएँ निर्गुण मत पर आधारित हैं। ये दोनों परम सत्ता को मानवीय भावना का आलंबन तो मानती हैं, किंतु लीलावाद और अवतारवाद में विश्वास नहीं करती है। यहाँ से आपसे विशेषताओं वाले प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि यह जो शाखा है, यह जो काव्य है, निर्गुण काव्य है, यह इसमें विश्वास नहीं करता है लीलावाद और अवतारवाद में और निर्गुण मत पर यह आधारित है। कबीर और सूफी कवि भगवत प्रेम को मानव जीवन की सार्थकता मानते हैं। वे निर्गुण को गुण रहित नहीं, गुणातीत मानते हैं। ये सभी विशेषताएँ हैं। इनसे संबंधित प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है कि कौन सी विशेषता निर्गुण काव्य की नहीं है और उससे अनेक प्रकार के संबंध जैसे माता, पिता, प्रिय, गुरु आदि के संबंध स्थापित करते हैं। कबीर के यहाँ प्रेम की उत्कटता कम तीव्र नहीं है, किंतु विज्ञान एवं अंत अंतः साधना की उपेक्षा नहीं करते हैं। कबीर के काव्य में निर्गुण मतवाद का विश्वबोध प्रकट है। वे सृष्टि की उत्पत्ति, नाश, जन्म, मृत्यु, मनुष्य की नाड़ियों, चक्रों आदि की बात काफ़ी करते हैं। वे ज्ञान को व्याकुल करने वाला या दाहक मानते हैं। उनके यहाँ ज्ञान की आंधी सब कुछ को अस्त व्यस्त कर देती है, इसलिए वे अपने घर को और अपने साथ चलने वालों को घरों को जलाने की बात करते हैं। प्रेम एवं भक्ति पर जोर देने के बावजूद उन्हें ज्ञानाश्रयी धारा का संत कहा गया है। इस धारा के कवि अधिकांशतः अवर्ण हैं। उन्होंने वर्ण व्यवस्था की पीड़ा सही थी, अतः उनमें वर्ण व्यवस्था पर तीव्र आक्रमण करने की भाव पैदा होते हैं। किसमें? कबीर की यहाँ बात हो कर रहे हैं हम संत काव्य की।
इस धारा के कवियों पर नाथ संतों के अंत साधना के साथ उनकी दुरूह प्रतीक शैली उलटवासी का भी प्रभाव देखने को मिलता है। इन्होंने गेय पद, दोहा, चौपाई के अतिरिक्त कुछ लोक प्रचलित छंदों का भी प्रयोग किया है। ज्ञानश्री धारा के किसी कवि द्वारा रचित कोई प्रबंध काव्य प्रसिद्ध नहीं है, अर्थात प्रबंध काव्य इन्होंने नहीं लिखे हैं। मुक्तक में इन्होंने अपनी बातें कही हैं। प्रेमाश्रय काव्य के कवियों पर इस्लाम की सूफी मत का आ, सबसे अधिक प्रभाव देखने को मिलता है। सूफी मत का अपना विश्व तत्व ज्ञान है, किंतु वह सूफी कवियों में अलग से दिखाई नहीं पड़ता है। इसका एक कारण यह हो सकता है कि सूफी कवियों ने प्रबंध काव्य लिखा है। तो इनमें सबसे बड़ा अंतर कौन सा हो जाता है कि सूफियों के यहाँ प्रबंध काव्य पाया गया है और संत काव्यों के यहाँ मुक्तक में लिखा गया काव्य है और तत्वज्ञान का आग्रह कथा प्रबंधत्व में घुल मिल गया या छिप गया है। इसकी विशेषता यह है कि इन्होंने परम सत्ता में मधुर या दाम्पत्य भाव को ही जोड़ा है, अन्य भाव को नहीं। संसार में उनकी प्रतिछवि छवि है, प्रतिछवि में उनका प्रतीक है। सूफी इस प्रतीक को प्रतीकार्थ का साधन मानते हैं। अभी अभी हमने जायसी के पद्मावत में प्रतीकात्मकता की बात की है, इसलिए उनके यहाँ प्रेम और उसमें भी विरह स्थिति की प्रधानता है। इस मत पर आधारित काव्य में भी प्रेम की उत्कट विरह व्यंजना विरह व्यंजना की बात हम कर चुके हैं, प्रतीकात्मकता की बात हम कर चुके हैं। ये विशेषताएं हैं जो सूफी काव्य की हैं, इसलिए सूफी कवि प्रेम की पीर के कवि या प्रेमश्री काव्य काव्य धारा के कवि कहे गए हैं। इन कवियों ने प्रबंध काव्य लिखे हैं। इनकी भाषा अवधि है। ये चौपाई दोहे में कड़वक पद है। एक सूफी कवि नूर मोहम्मद ने अनुराग बांसुरी में दोहे की जगह बरवे का व्यवहार किया है। यह बहुत अच्छा प्रश्न है कि ऐसे कौन से सूफी कवि हैं जिन्होंने दोहे की जगह बरवे का प्रयोग किया है। तो नूर मोहम्मद, जिनकी कौन सी दो रचनाओं की बात हमने अभी अभी की है, इंद्रावती और अनुराग बांसुरी। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल सूफी पद्धति का इसे अंतिम ग्रंथ मानते हैं, किसको? इंद्रावती को। आगे देखिए, इन्होंने प्राय भारत में लोक प्रचलित कथाओं को अपने प्रबंध काव्य का आधार बनाया है। इस कथा को बड़े कौशल से सूफी मत के अनुकूल रूपायित किया गया है। इसमें भारतीय संस्कृति सुरक्षित ही नहीं, समृद्ध भी हुई है। सूफी कवियों के साहित्य की आत्मा विशुद्ध भारतीय है, इसलिए इसमें प्रेम और धर्म की विदेशी साधना भी घुल मिल गई है। प्रबंध काव्य मसनवी शैली में लिखा हुआ है, अर्थात सर्गबद्ध नहीं है। काव्य को घटनाओं के शीर्षकों में विभाजित किया गया है, किंतु इनका काव्य रूप मध्यकाल के प्राकृत अपभ्रंश परंपरा के रोमांचक आख्यानों से जुड़ा हुआ है। तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना के लिए पद्मावत के ही काव्य रूपात्मक ढांचे को चुना है। तो आज हमने सूफी काव्य धारा के प्रमुख कवि, रचना और रचनाकारों को पढ़ा। आप ध्यान रखेंगे इन सभी प्रमुख तथ्यों को जो सूफी काव्य धारा के प्रमुख कवि हैं, इनके क्रम से संबंधित प्रश्न भी पूछे जाते हैं, जैसे हंसावली की रचना है, चंदा चंदायन, सत्यवती कथा, मृगावती, माधवानंद कामकंदला और फिर हमने देखा कि पद्मावत और इंद्रावती जो अंतिम रचना मानी गई है, इनका क्रम आप देख लेंगे, इनमें क्रम से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। हंसावली 1370 ईस्वी में रचित सैयद की रचना है, राजस्थानी हिंदी में इसे रचा गया है। डॉक्टर नगेंद्र इसे प्रथम सूफी काव्य मानते हैं। मुल्ला दाऊद की चंदायन तेरह सौ उन्यासी में रचित अवधि भाषा में लिखा हुआ ग्रंथ है और रामकुमार वर्मा इसे प्रथम सूफी काव्य मानते हैं। इस प्रकार लक्षण पद्मावती दामोदर की रचना है और चौदह सौ उनसठ में ये लिखी राजस्थानी में गई है, राजस्थानी में लिखी गई ये रचना है। तो अवधि के अलावा जो राजस्थानी में लिखी है उनको भी आप अच्छे से नोट कर लेंगे। सत्यवती कथा ईश्वरदास की है, 1501 ईस्वी में अवधि भाषा में लिखित रचना है और यह अवधि की प्रथम रचना भी मानी गई है आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार। इसका नायक ऋतुपर्ण है। मृगावती कुतुबन की रचना है 1503 ईस्वी में अवधि भाषा में और शुक्ल ने इसे प्रथम सूफी काव्य माना है। माधवानंद कामकंदला गणपति की 1527 में लिखित रचना है, राजस्थानी में यह है। तो आप ध्यान रखेंगे, राजस्थानी में माधवानंद कामकंदला और लक्षण पद्मावती कथा लिखी हुई है। फिर चित्रावली उस्मान की, यह भी अवधि भाषा में ही है, 1613 ईस्वी में। इससे पूर्व पद्मावत 1540 ईस्वी में और मंझन की मधुमालती 1545 ईस्वी में अवधि भाषा में लिखित रचनाएं हैं। इसके बाद में आप एक और रचना का प्रमुख नाम याद रखेंगे, ज्ञानदीप सोलह सौ उन्नीस ईस्वी में शेख नबी की। फिर हम बात करेंगे इंद्रावती नूर मोहम्मद की सत्रह सौ चौवालीस ईस्वी की और फिर अनुराग बांसुरी सत्रह सौ चौंसठ ईस्वी की। तो इनका क्रम आपसे पूछा जा सकता है और इनसे संबंधित नायक नायिका से संबंधित प्रश्न, पात्रों से संबंधित प्रश्न, पद्मावती के जो प्रतीकात्मक पात्र हैं उनसे संबंधित प्रश्न, पद्मावत से संबंधित प्रमुख प्रश्न जैसे आ, इसके खंड, इसका सन कौन सा है और प्रमुख जो बातें हैं रत्नसेन और पद्मावती से संबंधित उनका ध्यान रखेंगे। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। अगली कक्षा में हम अगले विषय का अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।